Hello friend, jay Mata Di। तो आप सभी को Kiran vishwakarma real life channel में बहुत बहुत swagat है। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ new recipe, बिल्कुल सिंपल तरीके से और बहुत ही टेस्टी, बहुत ही स्वादिष्ट और जो घरों में है चीज़ें उन्हीं चीज़ों से मैं बनाने जा रही हूँ कोफ्ता की रेसिपी। तो वो भी दही वाले कोफ्ता है। तो प्लीज़ एक बार ज़रूर देखिएगा, पूरा देखिएगा। और इधर मैंने प्याज दो ले लिए थे, उसे धुल, प्याज को भिगो दिए थे तो जिससे इसका झड़प है वो चला जाता है। और मैंने इसे दो दो काट लिए, टमाटर हैं चार, वो भी मैंने कट कर लिए। और ये जो लौकी है इसको मैं कद्दूकस कर लूँगी। तो फ्रेंड्स, आज हमारी जो रेसिपी है बहुत ही आ, अलग तरीके से है और मैं कद्दूकस कर रही हूँ। तो ये जो मैंने लौकी ली है कद्दूकस कर, तो इसे बॉयल होने के लिए रख दूँगी। और इधर मैंने ले लिया है एक कटोरी बेसन और इसको भून लूँगी और अच्छे से भून लूँगी। और जब इसमें खुशबू आने लगेगी तभी हम इसे निकाल लेंगे। और इसमें आधे जो मैंने बेसन कटोरी लिया है उसे थोड़ा सा कम मैंने मैदा लिया है, इसको भी अच्छे से भून लूँगी। और जो इस लौकी, जो कद्दूकस किया लौकी का पानी है वो मैं फेंकूँगी नहीं, मैं यूज कर लाऊँगी। इसे मैंने छान लिया है। अब कद्दू लौकी में मैंने इसमें बेसन डाला है भुना हुआ और मैदा डाला है भुना हुआ। तो अब इसमें डालूँगी हल्दी, मिर्चा, धनिया, जीरा भुना हुआ और नमक था और इसमें था हींग एक चम्मच। बस मुझे इतना ही चीज़ डालना है और इसको अच्छे से मैं मैश कर लूँगी। और इसे मैंने, मुझे छोटे-छोटे बॉल बनाने हैं तो मैं बॉल्स बना लूँगी इनमें, आ, क्योंकि इन्हें मुझे फ्राई करने हैं। और बहुत ही टेस्टी बनते, बहुत ही स्वादिष्ट बनते। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा हमारे हिसाब से। तो ये देखिए मैं एक एक करके इसे फ्राई कर लूँगी और काफ़ी अच्छा लगता है। तो फ्रेंड्स हमारे वीडियो पे बने रहिएगा, मुझे थोड़ी सी आपसे बात भी करना है फेस टू फेस। तो इधर मैंने फ्राई कर लिया है, तो इधर डाल दूँगी तेज़ पत्ता और जितने सारे खड़े मसाले में आते हैं, जीरा और खड़े मसाले होते हैं वो सब मैं डाल दूँगी। और इधर डाल दिया था हींग एक चम्मच और इसमें डाल दूँगी मैं प्याज और अच्छे से गोल्डन होके फ्राई कर लूँगी। और क्योंकि मुझे इसका बनाना है पेस्ट, इसलिए मैं इसको अच्छे से फ्राई कर रही हूँ। और इसमें डाल दूँगी टमाटर और लहसुन मैंने नहीं डाला था।
तो इसमें मैं डाल देती हूँ हल्दी, धनिया, मिर्च और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और थोड़ा सा गरम मसाला, क्योंकि मैंने पहले से ही गरम मसाला डाल रखा है। और इसे पकने तक इसे छोड़ देती हूँ। और ये देख लीजिए। और इसे ठंडा होने के लिए रख दूँगी तो और इसे मिक्सी में हमें पेस्ट बनाना है तो मैंने पेस्ट बना लिया है। तो इसमें हमने भगोने में ऑयल डाला और इस पेस्ट को मैंने डाल दिया। इसे अच्छे से मैं भून लूँगी। ये देखिए कितने अच्छे से भुन जाएगा और बहुत ही खुशबू अच्छी आ रही। अब इसमें डालेंगे हम दही आधी कटोरी और ये दही घर का बना हुआ है, इसलिए ये थिक नहीं था। और इसे मैंने मिक्सी के जार में ही इसको, इसे पेस्ट बना लिया था और इसमें डाल देती हूँ पानी। वही जो मेरा पानी, ये लौकी का पानी था, वही मैंने डाल दिया है इसमें और इसमें डाल देती हूँ पकौड़ी। तो अब मैं दो मिनट के लिए बना लिए थे। देखिए इस तरीके से हमारी कोफ्ता की रेसिपी रेडी है और इसमें मैंने डाल दिया है घर की बनी हुई मलाई फ्रेश और इसमें ऐड कर दूँगी धनिया की पत्ती। तो ये फ्रेंड्स आज की हमारी रेसिपी कैसी रही?
Hello friends, jay Mata Di। तो आज की आ, हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी तो बताइएगा। और हाँ, कहीं भी आपको इसमें कमी लगती है तो प्लीज़ वो भी आप बताइए। हमारी रेसिपी में रेसिपी में कोई भी कमी लगती है तो वो आप ज़रूर बताइए। आप ये मत कहिए कि स्वादिष्ट है या टेस्टी है, जब हो अगर आपको बहुत अच्छी लगती हो तो उसमें बताइए, अगर उसमें से थोड़ी भी कमी लगती है तो प्लीज़ बताइएगा ज़रूर। तो मेरी फ्रेंड से ने बहुत फ्रेंड्स अच्छी थी, मेरी बहनें हैं, उन्होंने पूछा था और एक भैया जी ने पूछा था कि आपने क्या कुक सीखा है या और आपकी रेसिपी बहुत अच्छी होती है। तो भाई और बहनों, हमारे मम्मी ने ये रेसिपी सिखाई थी। मैं बचपन से ही मम्मी के ए, मम्मी से सीखी हूँ। बहुत चीज़ें रेसिपी है और बहुत चीज़ें मेरी मम्मी मुझे सिखाती थी। और कुछ नहीं, ये मेरी मम्मी ही गुरु थी, कुक बहुत अच्छी थी और उन्होंने ही मुझे रेसिपी अच्छी सी अच्छी सिखाई। वही मैं आपके साथ शेयर करती हूँ।
तो फ्रेंड्स बस इतना ही, और मैं इतना भी कहना चाहती थी, अगर आप हमारे चैनल पर न्यू आते हैं तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए ना। ऐसे नहीं कि घंटी दब, आपने लाइक किया और चले गए कमेंट करके, नहीं नहीं, आप भी सब्सक्राइब किए, मैं भी सब्सक्राइब करूँगी, वो भी चौबीस घंटे के बाद। और प्लीज़ एक दूसरे का सपोर्ट करेंगे तभी तो, क्योंकि इस समय भाई बहनें सभी लोग परेशान हैं, ना ही व्यूज आ रहे हैं अच्छे, ना ही सब्सक्राइब बढ़े, और जो हो रहे हैं वो भी अन हो रहे हैं। मेरे तो रोज़ अन होते हैं पाँच छः। तो प्लीज़ एक दूसरे का सपोर्ट कीजिए। अगर जब तक हम लोग एक दूसरे का सपोर्ट नहीं करेंगे, एक दूसरे को ज्वाइन नहीं करेंगे, आगे नहीं बढ़ सकते हैं, व्यूज नहीं आएंगे। तो प्लीज़ एक दूसरे का सपोर्ट कीजिए ना, तभी तो आगे बढ़ पाएंगे। भाई बहन जितने लोग हों सुन रहे हैं, प्लीज़ हमारी रिक्वेस्ट सुने, एक दूसरे का सपोर्ट करें प्लीज़। तो फ्रेंड्स बस मैं यहीं तक की आपसे बात करना चाह रही थी, क्योंकि बहुत बड़ा वीडियो हो जाता। मेरी कोई भी वीडियो है बहुत बड़ा नहीं होता है, पाँच से या छः मिनट का होता है, ज़्यादा बड़ा नहीं होता है। तो शायद आज मेरी बहुत बड़ी वीडियो हो गई है, तो प्लीज़ पूरा ज़रूर देखिएगा। तो बस नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी, बाय बाय।